कि अ कि आ दो और दो कि अ पर देशबर में विरोध हो रहा है लेकिन जो सरकारी संपच्चों को नुक्षान बच्चे पहुंचा रहे हैं उसके में पक्ष्व नहीं हो उनको लोगतांतिक तरीके सांदोल करना चाहिए किसान अंदोल गंदर किसान विरोधी भी लाये तो हमने सत्ता चोड़ी और जैसे यह निरन आया सोचल मीडिया के प्लेट भारंकुबास सेकिंड है राजस्तान में राश्चिन लोगतांतिक पार्टी देश का पहला दल था जो शड़क पे था हमारे विदाईक में खुद अंदर हो जाएगा और पेरा मिल्ट्री फॉर्ट्री का जवान है तो देश में हां कार मत जाएगा ग्रही हुद की इसकी देश के अंदर हो जाएगा इस सरकार के मंत्री घुंडा बता रहे हैं इतना बड़ा मेकमा दे दिया उनको उनके बसकी बात नहीं बड़ बोले हैं जादा बोलते हैं और बात में माफी भी मांग लेता है उनका फ्लेट प्रसर आई रहता है दवाया खाले हो लंबे समय राजिस्तान में हाली विल जो उनके करवा दिया लग बीजेपी में चवदाद दूल बारा तेरा दूले रेगलो तेरी दूलन खतम होगी राजिस्तान के लिए निकले तो राजिस्तान को बचाना अब बचाना तो राजिस्तान की जंता बढ़े ने मुझे गोड़ी पर बैठा रही है केंद्र की नरेंद्र मूदी सरकार सेना भर्टी के लिए लाई गई नई स्कीन को लेकर घिरती नजर आ रही है एक और जहां लाकतार देशपर में अगनिपत योजना का विरोध हो रहा है इसी बीच छात्र संगठनों ने आज पिहार बन बुलाया दिसकासर साफ़त और पर पूरे प्रदेश के साथ साथ देश के कई राज्यों में देखने को मिला इस बीच इस योजना को लेकर देश भर में चल रहे बवाल के बीच सरकार कई तरह के एलानों से इस पुरे विवाद को खतम करने की कोशिश कर रही है इसके लिए सरकार की तरफ से योजना को लेकर कई एलान किये जा रही है ग्रह मंत्राले के अगनी वीरो को भर्ती में आरक्षन वाले एलान के बाद अब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग की तरफ से कुछ एलान किये गए है रक्षा मंत्राले ने अपने मंत्राले के तहत होने वाली भर्टियों में अगनी वीरों को 10 वीसदी आरक्षन देने का एलाद किया है रक्षा मंत्राले ने ट्वीट कर इस वैसले की जानकारी दी है रक्षा मंत्राले के और से किये गए ट्वीट में ये कहा गया है कि मंत्राले की भर्तियों में अगनी वीरों के लिए 10 वीसदी आरक्षन के प्रस्ताफ को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने मंजूरी दे दी है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग के और से मंजूरी मिलने के बाद अब जरूरी सरशोधन किये जाएंगे इसके बाद ये फैसला लागू हो जाएगा तो वहीं राजनात सिंग के इस बड़े ऐलान से पहले ग्रहमंत्राले की और से भी बड़ा ऐलान करते हुए केंद्रे आम्ड पुलिस फोर्स और असम राइफल्स की भरती में अगनी वीरों को दस फिस्दी आरक्षन देने का ऐलान किया गया है आपको बता दी कि पिछले चार दिनों से देश के अलग-अलग राजियों में अगनी पत्य उचना को लेकर बवाल लगातार चारी है कई जगहों पर प्रदर्शन के नापर आज़नी और तोड़ फुट जा रही है देश भर के युवा सरकार से अपील कर रहे हैं कि वो इस फैसले को तुरलत वापस ले हाला कि सरकार युवाओं को शार्थ करने के लिए इस योज़ना में कई तरह के बद्लाप करने हैं अफगानिस्तान की राज़धाने काबूल में गुर्दवारा कार्थे परवान पर शनिवार को सुबह सुबह आदंकियों ने हमला कर दिया आदंकियों ने यहां कई ब्लास किये इस हमले में गुरुदवार के सुरक्षगार के साथ दो लोगों की मौत हो गई तो वही तीन लोगों को बाहर निकाला जा चुका है इन में से दो को घायल हालात में अस्पताल भेजा गया है इस घट्या में कम से कम पत्चीस लोगों के हताहत होने की आशंका है एक चश्मदीत ने बताया कि हमला वरों ने अचानक गुर्दवारे पर धावा बूल दिया और फिर ताबर तोड़ फाइरिंग करने लगे कुछ लोग जान बचाने के लिए बिल्दिंग के दूसरे तरफ चिप गए काबूल में हुए हमले पर भारती विदेश मंतरा ले भी नजर बनाए हुए है विदेश मंतरी एस जैशंकरने गुर्दवारे पर हुए हमले की निंदा करते हुए ट्वीट कर लिखा कि गुर्दवारा करते परवान पर हुए काहरता पूर्वक हमले की कड़े शब्दों में निंदा की जानी चाहिए हमले की खबर मिलने के बाद से हम गर्नागरम पर करीब से नजर बनाए हुए है हमारी पहली और सबसे जरूरी चिंता समुदाय की कर लियान के लिए है जबकि पंजाब की मुखे मंतरी भगवंत मानने भी इस आतंकी हमले की निंदा की है मानने काबुल में अलप संख्यकों की सुरक्षत तुनिशित करने के लिए फॉरं सहायता के लिए पियम मोदी और विदेश मंतरी से आग रहे किया है आपको बता दे कि तालिबान के सत्ता में आने के बाद पूरे अफगानिस्तान में आतकवादी कदी विदियां काफी बढ़ गई है पिछले साली अक्टूबर में तालिबान के सत्ता में आने के कुछ महीने बाद ही हमलावरों ने गुर्द्वारा करते परवन पर धावा बोल दिया था और संपत्ति को काफी नुकसान पहुचाए था मा कोई शब्द नहीं है बलकि एक संसार है भावनाई है चंद शब्दों में कहा जाए तो मा सब कुछ है दुनिया में हर इंसान की धेरों कहानिया अपनी मा से जुड़ी होती है नौ महीने अपने खून से सीचने वाली मा बच्चे को जन्म देने से पहले काफी दर्द से जूचती है मगर जैसे ही उसके बच्चे का जन्म होता है वो सारे दर्द को भुला देती है कुछ ऐसी ही यादे हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की अपनी मा से जुड़ी हुई है आज पिया मोधी की मा हीरा बेन अपनी जीवन के सौवे साल में प्रवेश कर रही है जिसको लेकर सुभा सुभा पिया मोधी गांधी नेगर में उनके घर पहुँचे और मा से मुलाकात की पिया मोधी ने खुद उनकी मा के पाउंध होए जमीन पर बैठ कर मा से कुछ बाते की और मा की हाथ से प्रसाद खा कर आशरवाद लिया इसके बाद पिया मोधी ने अपनी वेबसाइट पर मा को समर्पित एक भावुक करने वाला पोस्ट किया जिसमें उन्होंने बचपन से लेकर देश का प्रधार मंत्री बढ़ने तक के सफर में अपनी हर याद को साज़ा किया आपको बता दे कि इसी साल गुजरात में विधान सभा चुनाव होने चा रही है जिसको लेकर पिया मोधी खुद काफी आक्टिव नजर आ रही है इसी कड़ी में पिया मोधी गुजरात के दौर पर पहुँचे हुए है मास्या शिरवाद लेने के बाद पिया मोधी पावगड पहुचकर काली माता की पूजा अर्चना करने पहुचे इस तोरान पावगड मंदिर के शिखर पर धोजा रूहन भी किया गया जिसको लेकर कहा जा रहा है कि 500 साल बाद ऐसा मौका आया है जब मंदिर के शिखर पर धोजा रूहन किया गया सरकार ने सेना में भरती के लिए अगनिपत स्कीम का एलान क्या किया सडको पर सन ग्राम शूर हो गया बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक युवा सडको और रेल पट्रियों पर उतर आए है बिहार के मसौडी से लेकर यूपी के जौनपूर तक जो युवा सडको पर दौर लगाते पुश अप करते और बीम खीचते नजर आते थे आज वही युवा हाथों में बास, बल्लियां और पत्थर लेने जरा रहे है मसौडी से जौनपूर तक बवाल मचा है बिहार में हिंसक प्रदर्शन को देखते हुए 12 जिलों में 48 घंते के लिए मुबाइल इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया गया है कई राजियों में युवा सडको पर निकल कर इस योजना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रही है अग्मिपत स्कीम के खिलाफ कई संगटनों ने 18 जून को बिहार बंद का आवाहन किया था जिसका व्यापा का सर भी देखने को मिला सुबह से दुकाने बंद रही प्रदर्शन कारियों ने पूरे शहर के दुकाने बंद करा दी जिसके बाद प्रदर्शन कारियों ने सड़क से लेकर रेलवे स्टेशन तक जम कर बवाल काटा लगातार पत्थरबाजी के साथ कई जगहों पर आग जनी भी की गई मसवड़ी में प्रदर्शन कारियों ने जी आरपी कार्याले के पास सरकारी गारी को आग लगा दी हालात को नियंतरन मिलाने के लिए पुलीस ने आसू गैस के गोले दागे और हवाई फाइरिंग भी की गॉर्टलबे की देश भर में सेना में भरती को लेकर सरकार की नई नीती का जबरदस्त विरोध हो रहा है दरसल युवा वर्ग सरकार की इस नीती से खुश नहीं दिखाई दे रहा है युवाओं का कहना है कि चार सार की नौकरी के बाद हम कहा जाएंगे प्रदर्शिनकारी युवाओं की मांग है कि सरकार फॉरन इस उजना को वापस ले साथ ही सरकार लंबे समय से सेना में बंध पड़ी भर्दी को दोबार से खोले इसके अलावा पुरानी लटके भर्दीों को भी जल्द जल्द क्लियर किया जाएं भारत में कोरोना का खत्रा लगातार बढ़ता नजर आ रहा है जिससे देश में एक बार फिर कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी शुरू हो गई है स्वासर मंत्राले के आपलों के मताबिक देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 13,216 नए मामले सामने आये है वहीं इस दोरान 23 लोगों की मौत भी हुई है नए मामलों के बाद देश में एक्टिव केसू की संख्या 68,000 को पार कर चुकी है कोरोना के सबसे ज़ादा मामले फिलहाल पांच राजियों में सामने आ रहे हैं पिछले 24 घंटों में कोरोना के जितने मामले सामने आये हैं उनमें से 81 फीसदी मामले महरास्टर हर्याना, करनाटा, केरल और दिल्ली में से सामने आये हैं अगर राजधानी दिल्ली की बात करें तो पिछले 24 गंटे में कोरोना के 1700 से जादा नई मामले सामने आए हैं इसके साथ ही दिल्ली में कोरोना की संक्रमर दर 8 फीसदी के पार चली गई है वहीं अगर महरास्टर की बात करें तो प्रदेश में बीते 24 घंटे में कोरोना के 4,000 से जादा नए मामले सामने आए हैं तो वहीं केरल में भी बड़ा उच्छाल देखते हुए 3,000 से जादा नए केस देखने को मिले हैं गौरतलब है कि देश पहले ही कोरोना के 3 लहरों का दर्द छेल चुका है इन लहरों में देश को जानमान का भारी नुकसान उठाना पड़ा इस महमारी पर काबू पाने के लिए सरकार देश के सभी नागरिकों को कुरोना वैक्सीन की दो-दो डोस खुद अपने खर्चे पर लगवा चुकी है वहीं अब प्रिकॉशन डोस के लिए लोगों से अपने खर्चे पर लगवाने की अपील की गई है जिसका ज़ादा असर फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रहा है अब प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट